आजकल जो एक आध्यात्मिक गुरु हैं, आजकल उनका बोलबाला चल रहा है। उनका नाम है Sadhguru Jaggi Vasudev. ईशा फाउंडेशन इनकी कंपनी तो नहीं कहूँगा, इनकी संस्था का नाम है, लेकिन जो काम है वो कंपनियों जैसे ही होते हैं। आजकल ये जयपुर में हैं, प्रमोट कर रहे हैं, rally for rivers कर रहे हैं कि हमारी नदियाँ जो हैं उनको साफ़ सुथरा किया जाए, उनका ध्यान रखा जाए। इसके लिए जगह जगह ये जाकर हर राज्य के मुख्यमंत्री को साथ लेकर यात्रा करते हैं। इसकी शुरुआत हुई थी तीन सितंबर को इस रैली की, और हर्षवर्धन जो हमारे union minister of environment, forest and climate change हैं, उन्होंने इसका उद्घाटन किया था। एक तरफ पर्यावरण को बचाने की बात हो रही है, नदी को बचाने की बात हो रही है, दूसरी तरफ इन पर अपना ही जो आश्रम है कोयम्बतूर के नज़दीक, उसको लेकर केस चल रहे हैं कि उन्होंने बिल्डिंग्स जो बनती वहाँ पर बनाई हैं, गैर कानूनी बिल्डिंग्स हैं, ज़मीन पर जो इनके पास है चवालीस एकड़ की, वो दरअसल आदिवासियों की ज़मीन है और जो ये बना रहे हैं, अभी हाल ही में प्रधान सेवक भी वहाँ गए थे आदि शिवा की एक बहुत बड़ी मूर्ति उसका उद्घाटन करने के लिए। तो केस ये चल रहा है कि जो पर्यावरण है उस वो बिगड़ा है इससे, ये गैर कानूनी काम इन्होंने किया है क्योंकि वो एलिफेंट कॉरिडोर है उस जंगल में, उस जंगल की अपनी कहानी है। एक महिला है मुथम्मा, वो लड़ रही हैं Sadhguru Jaggi Vasudev से। कहाँ Sadhguru Jaggi Vasudev जिनके आयोजन में प्रधान सेवक खुद जाते हो, कहाँ एक गरीब आदिवासी औरत जो दिन में पचास रुपए कमाती हो। बहरहाल वो केस लड़ रही है कि ये जो ज़मीन है, ये भूदान जब चल रहा था विनोबा भावे का, तो तब के एक ज़मींदार ने चवालीस एकड़ ज़मीन तेरह परिवारों को दे दी थी, तेरह आदिवासी परिवारों को पट्टा उनके नाम कर दिया था। पट्टा तो उनको दे दिया गया, लेकिन ज़मीन का पोजीशन जो होता है, मिल्कियत जो होती है, वो मिल्कियत इनकी है, लेकिन जो पोजीशन होता है, कब्ज़ा होता है, वो इनके पास नहीं आया। ये गरीब लोग वहाँ काम करते थे, जंगलों में जाते थे, शिकाकाई, आंवला, दूसरी जड़ी बूटियाँ खोज के लाना, जो इनकी सदियों पुरानी जानकारी थी, आदिवासी कबीलों की जानकारी थी, उन चीज़ों के बारे में वो लाना, इससे इनकी रोज़ी रोटी चलती थी। धीरे धीरे सरकार के हाथ इन पर आने शुरू हुए, जंगल में जाना इनका बंद हो गया। तो आश्रम जो है ये Jaggi Vasudev वाला, इसने इन आदिवासियों को शरण में ले लिया अपनी, और इनको भेजना शुरू किया, साथ में अपने लोग भेजने शुरू किए जंगल में। एक दफ़े जब आश्रम के लोगों ने ये विद्या जान ली, ये जानकारी हासिल कर ली, जो सदियों पुरानी आदिवासी जानकारी है कि कौन-कौन सी जड़ी बूटी क्या-क्या कर सकती है, इनको बाहर कर दिया गया। ये केस चल रहा है और हाई कोर्ट के एक जज हैं, उन्होंने भी इस केस में दखल दिया है। प्रधान सेवक से अपील की गई कि आप इसके उद्घाटन में मत जाइए क्योंकि यहाँ केस चल रहा है, लेकिन प्रधान सेवक गए। बहरहाल Jaggi Vasudev के जो अनुयायी हैं, जो उनके भक्त हैं, उनका कहना है कि Jaggi Vasudev एक ऐसे आध्यात्मिक गुरु हैं जिन पर, जिनके दामन पर कोई दाग नहीं है।
ये जो हमने आपको कहानी सुनाई है, ये इसलिए सुनाई है कि ये जो चवालीस एकड़ ज़मीन है जिस पर आदि शिवा की मूर्ति बनाई है, जिसका उद्घाटन प्रधान सेवक ने किया है, इसके लेकर विवाद जारी है, केस चल रहा है। और दूसरी तरफ ये नदियों की भलाई की बात हो रही है, तो बहुत से लोगों का मानना है कि जहाँ जहाँ नदियों का जिक्र हो रहा है, जहाँ जहाँ ये जा रहे हैं, वहाँ वहाँ पर ज़मीन का भी कुछ ना कुछ होगा ज़रूर।